कॉम क्लास आज हम ओभी में पढ़ेंगे और्गनाइजेशनल कल्चर के बारे में तो हमारा कोर्ष जो है वो तक्रीब नेंड होने वाला है हमारे तू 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 त्री लेक्टर्स रह गए हैं अब हमने सिर्फ क्या करना है कि जसे हमने कोर्स टार्ट किया था मैं पहले भी होते हैं डाइवोसिटी वग्यरा होती है इंडिविज्विज्व डिफरेंसीज होते हैं मोटिवेशन होती है हमने यह सारी चीज़ें पढ़ी थी फिर के आया कि हम उसको एक ग्रूप की फॉर्म में लेके चले गए जब कि जब हर इंसान में डिफ्रेंट डिफ्रेंट प् पढ़ी तो अब हमारे जो लास्ट टू टॉपिक्स रह गया हैं वो और्गनाइज़ेशन कल्चर और स्ट्रेस और और्गनाइज़ेशन एंवाइर्मेंट इन चीज़ों पर बेस करें होंगे तो आज के जिस लेक्चर में हम जो स्टडी करेंगे वह हमारे पास होगा हम स्यूंन पिरियुसली हर और्गनाइज़ेशन का और रघ्ट क और कोई नब और कोई कोई स्कासी एंवाइर्मेंट होता है स्टीसमें अ यहें वह मिलच कंगव करें होते हैं तो इसको हम और्गनाइज़ेशनल क् rendezce का जिए वह जो हो नाम देते हैं ठीक है कि ठान कल्च बनाते हैं तो इसका मतलब है कि वो organization का culture बन गया तो आज कि हम लेक्चर में जो है वो study करेंगे organization culture को एक detail में हम start करेंगे organizational culture की definition से definition में हम उसके कुछ trades या फिर properties को जो है वो study करेंगे सबसे पहले हम देखते हैं कि organizational culture की definition हमारे पास क्या होती है ठीक है जी organizational culture की जब हम बात करते हैं तो एक main चीज जो बहुत ज्यादा important होती है number one पे हमारे पास होती है adaptability ठीक है जी this is number one adaptability means कि कौन सा worker जो है वो कितना ज्यादा adaptive है किस तरह की situation के लिए यानि दो जो वर्कर्स हैं दो employees हैं वो वो कर रहे हैं तो वह environment से कितने ज्यादा मानूस हुए हैं कितने ज्यादा उन्हें उस situation में adapt किया हुआ है कितने ज्यादा वो well settled है उस situation में इसका मतलब है कि उन्हें adaptability है detail orientation orientation means कि कौन सा बंदा किस तरह का वर्क जो है वो करना चाह रहा है बाहत लोग जो हैं वो group oriented होंगे जो group work को promote करते होंगे उनका दिल करता होगा कि वो एक group की form में काम करें कुछ ऐसे लोग होंगे कि उनका दिल करता होगा कि हमें individual projects जो हैं वो दिये जाए हम उन पर काम करें ठीक है तो यह orientation हो गई orientation के बाद क्या है हमारे पास orientation की ही आगे types है result outcome orientation दूस्ट्री ओर्येंटेशन हमारे पास है people customer ठीक है जी फिर orientation हमारे पास है collaboration team result outcome orientation क्या होती है कि कौन सा बंदा जो है वो result की तरफ जा रहा है कि किसी चीज़ का एक खास result क्या है या फिर outcome outcome जो है वो एक broad umbrella आ जाती है जिसमें result भी आ जाता है और different or behaviors भी आ जाते हैं या एक चीज़ का outcome दूसरे outcome से कैसे relate कर रहा है दूसरी चीज़ से यह भी आ जाता है ठीक है people customer means के employee जो है वो people oriented है यह customer oriented है ठीक है collaboration team means के collaboration से orient कर रहा है orientation उसकी collaboration wise जा रही है या फिर team की तरफ जा रही है तो यह हमारे पास orientation की detail है फिर हम देखते है integrity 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 क्या होती है कि दो लोग या दो group of people एक दूसरे के साथ कितना mail जूल के काम करते हैं कितनी जादा एक अच्छी bonding करते हैं कितने जादा एक दूसरे के साथ cohesive है इसको हम कहते हैं integrity integrity ठीक है तो यह हमारे पास basic concepts है organizational culture में इससे हमें क्या समझाती है कि organizational culture जो basically वो क्या है it is a system of shared meaning held by an organization's members that distinguish the organization from others यह basically हमारे पास वो ट्रेट है वो खुसूसियत है वो ability है जो किसी भी एक organization को दूसरी organization से differ करती है जैसे हम इसको हम इस तरह से explain कर सकते हैं जैसे हम all over the world different countries है और different countries जो है वो different different हमारे जो सब continents हैं वर्याजम है उन में रह रही है let's suppose के Pakistan is a country named as A and India is a country named as B so Pakistan की जो surroundings है या Pakistan का जो अंदर है जिसमें A है वो पाविसानी कल्चर होगा जो B जो है वो Indian culture होगा ठीक है तो इस culture में जो हो रहा होगा वो इस culture से different होगा और इसी तरह जो इस culture में हो रहा होगा वो इस culture से different होगा तो इसी तरह organization culture में क्या है कि ये वाली organization ये वाली organization से कहां कहां differ कर रही है किस किस level पर differ कर रही है जब हम इस चीज को study करते हैं तो इसका मतलब है कि हम organizational culture को study करे हैं ठीक है? अब हम देखते हैं कि culture हमारे पास एक descriptive term होती है ठीक है? descriptive term हमारे पास क्या होती है? descriptive कौन से terms होती है? वो वाली terms जो के itself जो हैं वो explain करी होती है अपने आपको describe करी होती है culture means कि किसी भी चीज का culture कहीं का environment जैसे हमने ये दो circle से समझा organization organizational culture means वो culture जो कि किसी भी organization में होता है तो organization culture जो है वो descriptive term है एक self-explanatory term है खुद ही अपने आपको explain करती है खुद ही अपने आपको describe करती है ठीक है जी? हर organization में culture जो है वो एक दूसरे की तरह भी हो सकते है एक दूसरे से different भी हो सकते है ठीक है two organizations ऐसे भी हो सकता है कि एक ही culture में हो एक ही principle को लेके चल रही हूँ लेकिन एक organization के जो goals है work goals है दूसरी organization के work goal से different हो ठीक है या फिर एक ही organization में 2, 3, 4 जितने भी departments होते हैं हर department अपना अपना work कर रहा होता है तो हर department कभी specific environment होता है ठीक है तो यह हमार पास क्या आ जाता है कि culture within a culture ठीक है अब हम देखते हैं कि basically हमार पास culture के functions क्या क्या होते है है what do cultures do function में जब हम देखते हैं functions of culture functions of culture हमार पास क्या होते है culture defines the rules of the game ठीक है organization culture क्या करता है कि वो rules बना देता है rules कैसे बना देता है जैसे हम पाकिस्तानी country में रहते हैं हमारे हां क्या है कि हमारे हां कुछ specific rules है तो वो हमारी जो एक Islamic country है वो Islamic law पर base कर रहा है हमारा जो rule and regulation system है तो हमारे rules उसके accordingly बने वे है अगर हम किसी बहार के foreign country में जाते हैं तो वो चुंकि non-muslim होते हैं तो उन्होंने अपना culture उसी हिसाब से जो है को सेट किया होता है अपने tradition दूसी हिसाब से से किये वे होते हैं तो वहां के rules जो है वो उस culture के होता है कि वह आपको क्या है है यहाँ पर यहाँ पर यह यहाँ नहीं आब अगर हम करते हैं तो हर हमारी ही आउट्लाइक यहिए गोल के लिए में हमें यह वाल дост वीक्ट सबूसर आने पड़ेंगे तो उन सब बते हैं गोल्स के लिए जो कोई भी रूज डारेक्शन हम बनाते हैं बैसिकली वही हमारी सारी टीम को सारे वर्क को डिफाइन कर रहे होते हैं ठीक है अब कल्चर का एक और फंक्शन क्या होता है कि कल्चर हमारा एक क्लाइमेट भी बना देता है यानि कल्चर जो है वो वर्क एंवार्मेंट को सेट कर देता है यानि रूज जो होंगे जब वो बन जाएंगे तो वो एक प्रॉपर वर्क एंवार्मेंट बना देंगे किसी ऑर्गनाइजेशन में किस तरह कि वो लोगों को यह बताएंगे लोगों को पता चलेगा और करके किया जाएगा या घर हाइरिंग होती है तो किस बेस्ट कर देता हूँ हुए यदर डिलां उतिक्स में कुछ एठीक्स होती है ठीक है, ethics क्या होती है, वो ही जिनकी base पे rules बनाया जाता है, ethics से जब deviation होती है, तो वो क्या होता है, कि वो कुछ forensic departments होते हैं, कोई law and legislation system होता है, जो इस चीज को deal कर रहा होता है, ठीक है, अब हम देखते हैं कि culture and sustainability क्या होती है sustainability हमारे पास क्या होती है, कि किसी भी culture को sustain करने के लिए, काइम रखने के लिए अपने आपको कुछ rules की जरूरत होती है, कुछ principles की जरूरत होती है तो culture जो है, वो किसी भी environment में, किसी भी organization में उसको sustain करने का, उसको काइम रखने का, उसको maintain करने का एक environment फराम करता है अगर किसी organization में specific culture नहीं होगा specific set of rules नहीं होगे तो क्या होगा कि वो organization जो है वो sustain नहीं करेगी ठीक है वो organization जो है वो एक अच्छी position पे नहीं रहेगी जो उसके competitors होगे जो उसकी market value होगी उनको उसको उस value को वो गिरा देंगे और लोगों का एक जो general जो public का जो एक mindset है वो उस organization के बारे में यह बन जाएगा general public का कि यह organization तो अच्छे से work नहीं करती यह तो sustain नहीं करती तो जब public demand उसकी कम हो जाएगी तो जाहिर है कि उसकी जो एक standing position है जो उसका organization की जो एक value है वो down हो जाएगी तो यह चीज sometimes downsizing को भी lead कर जाएगी downsizing क्या होती है यह हम last lecture में बढ़ चुकी है ठीक है उसके बाद हम देखते हैं कि culture जो है वो किसी भी चीज का किसी भी unit का किसी भी society का किसी भी organization का एक basic asset होता है एक basic asasa होता है culture वो चीज होती है जिसकी base पे कोई भी society अपने जो legs होती है जो pillars होती है उन पर stand करती है यानि culture जो है हम कह सकते हैं कि culture एक pillar के तोर पे काम कर रहा होता है किसी भी organization को बनाते हुए ठीक है जी उसके बात क्या है कि culture जो है हमारे पास एक liability होती है liability क्या होती है कि हमारे पास वो चीज जो के बहुत जुरूरी हो बहुत जादा valuable हो अगर वो हम से छिंच जाए या ले ली जाए तो हम value less हो जाए हमारी कोई value ना रहे हमारी कोई position ना रहे ठीक है liability क्या करती है यही cultural liability हमें क्या करती है कि समटाइम्स हमें diversity से बचा रही होती है जैसे culture में different-different लूग जो है वह कर रहे होते हैं different l रह रहे होते हैं societal culture में इसी तरह organizational culture में भी जो लोग होते हैं जो एक work team होती है हर कोई different background विलॉग कर रहा होता है तो जब different background से लोग belong करते वैं एक ही environment में काम करते हैं तो sometimes उन में कुछ disagreements भी आती हैं तो यह चीज जब एक climate टो इसकी से बहुत अच्छी से तरीके अच्छे से उनको सुलूशन में डाला जा सकता है उनको हल किया जा सकता है जब यह क्लाइमेट रूब से नहीं होंगे तो डिभोस टिश्धि क्या कर seldom ने के कणल creator के work को functional से dysfunctional कर देंगे ठीक है या फिर क्या होगा कि leader को अगर अपनी upper party से बहुत ज़्यादा कोई conflict होगा या उसकी misunderstanding होगी तो वो क्या होगा कि वो उस conflict को resolve नहीं कर पाएगा तो it is very necessary basically कि आप अपना एक rule एक climate जो है वो उसको set कर लें ताकि आप organization में अच्छे तरीके से work कर सकें ठीक है अब हम देखते हैं कि हम culture को sustain कैसे कर सकते हैं अब हम पढ़ेंगे sustainability कैसे हम इसको achieve कर सकते हैं culture में culture में हम sustainability को किस तरह achieve कर सकते हैं कि कोई भी culture organization में begin कैसे किया जाता है यानि basically वो क्या threshold थी वो क्या environment था वो क्या situation थी जिसने इस चीज़ को lead किया कि culture को sustain करना चाहिए या environment को इस तरह से रखना चाहिए जाहिर है कोई ना कोई reason होई होगी कोई factor हुआ होगा जिसकी base पे किसी भी organization का culture बना होगा तो जब हम sustainability की बात करते हैं तो हम first step से चलते हैं और यह देखते हैं कि यह organization कब बनी थी कैसे बनी थी जिस वक्त यह बनी थी जब यह बनाई गई थी इसकी foundation रखी गई थी तो उस time वो क्या rules थे क्या factors थे जिसकी base पे इसको रखा गया था ठीक है जी उसके बाद क्या होता है कि हम culture को किस तरह से alive रख सकते हैं organization culture को alive हम किस तरह से रख सकते हैं कि हम उसके climate को जो है वो अच्छा रख सकें climate को किस तरह से रख सकेंगे कि जो organization के members हैं जो employees हैं जो leaders हैं उनकी सब में एक अच्छी cohesion हो एक अच्छी bonding हो जब सब की एक अच्छी bonding होगी हर बंद अपना proper work कर रहा होगा तो climate automatically अच्छा हो जाएगा जब हर बंद अपना proper work नहीं कर रहा होगा या एक परसन दूसरे परसन के काम में जो है कोई conflict create कर रहा होगा misunderstanding create कर रहा होगा या फिर एक ही ग्रूप के दो members आपस में conflict में आ जाएंगे तो क्या होगा culture alive से dead पे चला जाएगा ठीक है इसी तरह क्या होता है कि हमारे पास इस चीज में selection भी बहुत ज़्यादा matter करी होती है कि किसी भी organization में hiring और firing किस base पे किस criteria पे की जाती है ठीक है यानि organization में recruitments जब होती है हब रहा हाय जाता है different लोगों को नए employees को तो और प्राइटेरिया होता है श्क्राइस टेम भाइंड की जाता है ठीक है और जब उनको hiring उनकी amendies कर ली जाती है तो उनसे क्या expect किया जाता है जह किस तरह करेंगे ठीक है और अगर यहकित athletes को जुए फायर बैड होने को डिटर्मिन करी होती है organizational setting में टॉप management बहुत ज़दा role play करी होती है कि किसी भी environment में किसी भी organization में जो टॉप जो है वो authority बैठी हुई है जैसे हमने last lecture में पढ़ा था कि duties जो है वो divide हुई भी होती है इस level पे भी लोग बैठे होते हैं इस level पे होते हैं और इधर भी हर step पे different different लोग जो हैं वो काम कर रहे होते हैं तो जो top management होती है जो यह वाला level होता है वो अपना work किस तरह से करता है और वो किस employee को किस तरह से deal करता है इदर हर स्टेज पे यह वाला जो रोल होता है इन लोगों का जो रोल होता है वो किस तरह से जा रहा है डिवाइड हो रहा है वो किस तरह से responsibility को divide कर रहे हैं यह वाले लोग अपने नीचे वाले employees को यह भी बहुत जादा रोल प्ले कर रहा होता है sustainability में ठीक है अगर यहां पर टॉप management जो है किसी एक group member को यह किसी एक organization के member को ज्यादा favor देगी और दूसरे को काम देगी तो क्या होगा कि members का एक दूसरे के साथ जो है वो conflict और tussle create हो जाएगी तो वह चीज क्या करेगी कि environment को खराब कर देगी अलाइफ से dead कर देगी situation को culture को जब हर कोई अपना काम अच्छे तरीके से कर रहा होगा तो automatically sustainability अजीव हो जाएगी ठीक है जी उसके बाद हम आगी जा कि क्या देखते हैं कि organization culture जो है हो किस तरह से learn करते हैं employees यानि अभी तक हमने यह देखा कि और और इसे न से structure क्या होता है और और डिड़्याजेशनल क्लचर क्या होता है वह किस तरह से बनता है में में उसके क्या points होते हैं उसके functions क्या होते है sustainability किस तरह से chief की जाती है अब हम देखेंगे कि ऑर्गनाइजेशन क्छर में जो employees होते हैं किसी भी और्गनाइजेशन में किस तरह से उसके culture को समझते हैं किसी भी यह को glueat ले लीएंप किसी भी work environment kerenón constructed जो है वह अपने work environment को अपने culture को अपने जहां पर वो वर्क कर रहा होता है उसको किस इस तरह से समझता है अब हम यह देखते हैं ठीक है इसमें हम दो तिन पॉइंट्स पढ़ेंगे और फिर हम अपने उनको आपस में गूसरे से रिलेट करेंगे और फिर हम क्या करेंगे कि हम अपने लेक्चर को terminate कर देंगे और उसके साथ ही हमारा ये topic भी close हो जाएगा How employees learn culture ठीक है इसमें क्या होता है सबसे पहले stories की बात आती है कि employees को अपनी organization के बारे में किस किस तरह की stories किस तरह की reputation किस तरह की point of views सुनने को मिलते हैं ठीक है यानि जब एक person जो है वो उस age group में जाता है उस level पे जाता है जहां वो ये note करे कि मुझे अब जो है वो employment मिल रही है या जब कोई भी person अपने career का start करता है तो जिस भी career में जिस field को वो opt कर रहा होता है उस field के बारे में उसने क्या सुना हुआ है general public के क्या point of views हैं ये चीज बहुत ज़्यादा impact डाल रही होती है कि वो क्या सोच रहा है अपनी job के बारे में ठीक है like अगर हम अपनी society की बात करें तो हमारे society में क्या है कि हम दो तीन professions को हमारे society में बहुत ज़्यादा value दी जाती है like आप कहलें कि doctor या engineer इनको हम कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा valuable professions हैं ये लोग बहुत ज़्यादा study करते हैं ये लोग बहुत ज़्यादा जो हैं वो tough in की routine होती है और ये बहुत highly achieve करते हैं और इनको बहुत ज़्यादा respectable profession समझा जाता है तो जब एक person एक MBBS करके एक young doctor अपनी field में काम करने लगता है तो जो जो भी society उस time तक उसके mind में जो जो भी डाल रही होती है उसमें जो भी सुना होता है वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा effect कर रहा होता है कि वो किस तरह का doctor बनेगा जब वो practice में जाएगा ठीक है इसी तरह किसी भी profession की बात ले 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 किसी teacher की example ले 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 किसी banker की example ले ले stories basically वो content होता है जो society hold कर रही होती है किसी भी एक खास profession के बारे में ठीक है rituals rituals क्या होता है यह हमारी वो traditions होती है वो set of values होती है जो हमारे mind में किसी भी चीज का concept बना रही होती है ठीक है हर society में कुछ rituals होती है और इसी तरह हर organization में भी कुछ rituals होती है तो यह rituals भी lead कर रही होती है employees के behavior के साथ ठीक है जी अब हम देखते हैं कि ethical culture जो है वो किस तरह से बनाया जाता है ethical culture किस तरह से बनाया जाता है कि आप एक visible role model बने हर employee की अपनी अपनी जगा ये duty होती है कि जो उसको duty assign की गई है वो उस duty को अच्छी तरह से fulfill कर रहा हो वो एक अच्छा role model बन रहा हो ठीक है तो जब वो एक अच्छा role model नहीं बन रहा होगा तो क्या होगा कि वो बुरी तरह से contribute कर रहा होगा अपने culture की तरह बुरी तरह से contribute कर रहा होगा तो as a whole यह चीज़ उसका impression lose कर रही होगी अपनी society में, अपने culture में, अपनी organization में ठीक है जी, communicate ethical expectations, यानि जिस भी organization में आप work कर रहे हैं, अगर आपको कोई difficulty है, आपको किसी के साथ कोई problem है तो अप एक ethical way में अपने उस problem को communicate करें दूसरों के साथ, कि मुझे इस बारे में ये complaint है, मुझे ये issue है, मुझे इस तरह से है ठीक है, provide ethical training, यानि हर organization की ये duty है, कि वो अपने employees को कुछ ऐसी training दे, जिसमें उसको proper ethical way में work करना सिखाया जाए visibly reward ethical acts and punish unethical ones, यानि किसी भी organization में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, कि unethical और ethical duties के दर्म्यान एक line हो employees को बताया जाएं कि this is unethical, ये unethical की domain है, और ये जो है, वो ethical की domain है, और इसमें ये ये चीज़ें fall करी है ताकि employees को पता हो कि अगर वो इस साइट पे रहेंगे तो वो unethically behave करेंगे, इस साइट पे रहेंगे तो ethically behave करेंगे, ठीक है, उनको खुद ही पता हो कि उन्होंने किस limit में रहके work करना है, ठीक है जी, और ये चीज़ जब unethical और ethical का बताया जाएगा employees को, तो क्या होगा, क ये positive culture को बनाने में, breed करने में help करेंगी employees को, ठीक है जी, positive culture किस तरह से होगा, कि हर employee जो है वो, अपनी अपनी duty perform कर रहा है, जैसे हमने अभी last point में एक pyramid बनाया था, तो positive culture को, इस concept में हम कैसे पढ़ेंगे, कि हर level पे, हर person जो है, वो अपना काम honestly कर रहा है, top management जो है, अपना काम करी है, middle के जो लोग है, जो निशनल लेवल के लोग है, वो अपना काम करे हैं, तो क्या होगा, कि हर बंदा जो अपनी duty को, अच्छे तरीके से perform कर रहा होगा, तो automatically, एक positivity की situation जो है, वो maintain हो जाएगी, और sustainability एचीव हो जाएगी, ethical environment जो है, वो बन जाएगा, ही क्या जी, और एक और concept क्या होता है, कि employees को reward ज्यादा किया जाए, rather than punishment से, punishment जो होती है, वो क्या करती है, कि आपकी psyche को damage करती है, और आप में थोड़ी सी rebelliousness को भी create कर देती है, तो क्या होना चाहिए, कि reward system जो है, वो ज्यादा upper position पे रखना चाहिए, rather than punishment, जब आपके reward system अच्छे होंगे, employees के लिए, तो automatically वो unethical domain में काम करना बंद कर देंगे, या किसी हद्ता कि इस चीज़ पे control हो सकेगा, अच्छी तरह से, ठीक है, जब आप punishment और reward में एक balance नहीं रखेंगे, तो क्या होगा, कि ethical और unethical में भी balance नहीं रखा जा सकेगा, ठीक है जी, और क्या होगा, कि आप अपने employment की growth को जो हैं वो promote करें, आप अपने जो, आपने employees रखें हुआ हैं, आप उनको proper time to time उनको आप incentives देते रहें, आप उनको properly promote करते रहें, अपर positions पे, तो इससे भी chance बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, कि वो आपकी organization को छोड़ के जाएं, leave करें, या दो employees के बीच में कोई टसल हो, या employee अपना work जो है, वो सही तरीके से ना करें, कि कही ना कही, vitality और growth का concept भी reward system से ही lead कर रहें, जब आप अपने employees को अच्छी तरह से reward करेंगे, तो इसका मतलब है कि automatically आप उनकी growth की तरफ उनको बढ़ा रहे हैं, उनकी growth को promote कर रहे हैं, यहाँ पे जो growth की बात कर रहे हैं, keep it in mind, कि यह वाली जो growth है, यह physical growth नहीं है, यह ह देखता है कि उसको praise किया जा रहा है, यह उसको अपने environment से acceptance मिल रही है, तो naturally यह human tendency है, कि इंसान अच्छा work करता है, तो जब आप अपने employees को अच्छे तरीके से reward करेंगे, तो उनमें अच्छी growth होगी, अच्छा environment जो है वो बन जाएगा आपके काम के लिए, ठीक है जी? उसके इलावा हम इसमें क्या देखेंगे? कि इसमें कुछ limits भी होनी चाहिए, यानि यह ज़रूरी नहीं है कि अगर आप positive culture beat करें, तो आप इतना ज्यादा जो हैं वो employees को incentives देने शुरू कर दें, या इतनी ज्यादा positivity आप create कर दें, कि वो positivity itself एक negativity create कर दें, ठीक है? आप positive culture दें, अपने environment में, अपनी organization में, but there should be a limit कि आप उसमें रह के positivity को रखें, यानि आप कुछ rules बना लें, कुछ regulations बना लें, अपना एक system बना लें, कि हमने employees को इसी तरह से ही treat करना है, और हमारी organization का यही culture है, और अब फिर आप own set of rules पे काइम रहें, उनको change ना करें किस इसी और के लिए, ठीक है जी, तो basically यह हमारा आज का lecture था, इसमें हमने क्या देखा, हमने organizational culture को जो है, वो study किया, उसमें हमने basically organizational culture की definition देखी, हमने कुछ points देखके, जिसमें adaptability था, और हमारे पस क्या था, orientation थी, ठीक है, integrity थी, फिर हम आगे चले गए, हमने देखा के culture जो है, वो एक descriptive term होती है, फिर हमने देखा के culture जो है, क्या कर रहे होते हैं, culture के functions क्या होते हैं, जिसमें हमने देखा के culture एक climate बना रहा होता है, sustainability प्रोवाइड कर रहा होता है, culture ethical domain में रह के work कर रहा होता है ठीक है जी फिर हमने देखा कि culture जो है वो किसी भी organization में एक asset होता है और एक liability होती है फिर हमने देखा कि हम culture को begin कैसे करते हैं culture को हम alive कैसे रखते हैं उसमें top management का क्या role होता है और lower management का क्या role होता है और middle management का क्या role होता है ठीक है फिर हम आगे चले गए और हमने देखा के culture जो हैं वो learn किस तरह करते हैं employees किस तरह से सीखते हैं culture के बारे में उसमें हमने देखा के stories involved होती हैं और rituals involved होती हैं फिर हम आगे चले गए और हमने देखा के culture का influence किस तरह से होता है ethical culture किस तरह से बनाया जाता है फिर हमने देखा के positive culture क्या होता है, positive culture में हमने देखा के employees को strength किस तरह दी जाती है, reward system जादा अच्छा होना चाहिए, punishment काम होनी चाहिए, हमने ethical और unethical को पढ़ा कि there should be a line, फिर हमने देखा के positivity जो है वो किस तरह से generate की जाती है और positivity employees की growth को किस तरह से relate करी होती है and last में हमने जो टी study की वो ये के positive culture की भी एक limit होनी चाहिए, there must be a limit के आप अपना culture जो है वो ये वाला रख रहे हैं, अपना environment इस तरह का रख रहे हैं, positivity इस तरह की रख रहे हैं, तो उसमें एक limit होनी चाहिए के positivity की ये limit है और उसके बाद आगे जो है वो punishment system start हो जाएगा, ठी ठीक है, यहां पर हमारा आज का lecture भी खतम होता है और हमारा organization culture का concept भी खतम होता है, thank you, allahafiz